साथियों, स्वागत है आपका Sudrishti PCS यूट्यूब चैनल पर। साथियों, समीक्षा अधिकारी प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के हिंदी प्रश्न पत्र जो कि साठ अंक का होता है, आपको पता होगा कि इसमें दस अंक के वाक्य वर्तनी शुद्धि आते हैं। इसके अंतर्गत हम आपको एक सामान्य हिंदी की एक श्रृंखला प्रारंभ कर रहे हैं जिसका नाम अमोघ है। अमोघ का अर्थ है ऐसा, ऐसी श्रृंखला या ऐसा वार जो खाली न जाए, ठीक है। तो वास्तव में इसमें हम ऐसे प्रश्नों को समाहित करेंगे जो बहुत महत्वपूर्ण होंगे और ये RO/ARO और आगे आगामी जो भी परीक्षाएं होनी हैं जिसमें हिंदी पूछी जाती है, चाहे वो पीसीएस की मुख्य परीक्षा हो, चाहे यूपी ट्रिपल एस सी की पिट परीक्षा हो, उसमें हिंदी पूछी जाती है और वास्तव में हिंदी का बहुत अधिक योगदान होता है आपके चयन में। चलिए प्रारंभ करते हैं सामान्य हिंदी के अंतर्गत वाक्य एवं वर्तनी शुद्धि। तो इसमें आज हम वर्तनी शुद्धि देखेंगे, मतलब शब्दों की वर्तनी जो उनके शुद्धतम रूप होते हैं वो क्या होते हैं। चलिए प्रारंभ करते हैं। RO/ARO अमोघ एक, यानी अमोघ सीरीज है ये, इसका ये पहला भाग है। देखते हैं, जिन साथियों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। देखते हैं शब्दों के शुद्ध रूप। तो इसमें क्या होता है, देखा होगा आपने जो समीक्षा अधिकारी की हिंदी की प्रारंभिक परीक्षा प्रारंभिक परीक्षा होती है उसमें हिंदी के प्रश्न पत्र में दस अंक के वाक्य वर्तनी उसमें पूछे जाते हैं और मेंस में मेंस में भी ये प्रश्न पत्र होता है। तो इसमें आपको पहचानना होता है कि कौन सा शुद्ध है या फिर कौन सा अशुद्ध है। चार विकल्प दिए होते हैं, उसमें से पहचानना होता है। तो आइए कुछ हमने यहाँ पर इसमें पचास जो हैं शब्द डाले हैं जो शुद्ध रूप हैं उनके मैंने बताए हैं। चलिए प्रारंभ करते हैं। स्वादिष्ट, देखिए यहाँ पर मैंने शुद्ध रूप लिखे हैं तो आप कंफ्यूज मत होइएगा बिल्कुल। यहाँ पर अशुद्ध मैंने बताया ही नहीं है, अशुद्ध आपको लिखकर बता देंगे कि इसका अशुद्ध रूप क्या होता है। वास्तव में ये स्वादिष्ट बिल्कुल सही लिखा है, ठीक है। स्वादिष्ट नहीं होता है, क्या होता है? स्वादिष्ट। आपको प्रथम दृष्टया ये गलत लग रहा होगा लेकिन स्वादिष्ट बिल्कुल सही है, ठीक है। धूमपान, बात करते हैं धूमपान की। दूसरा शब्द जो है धूमपान, बिल्कुल सही है। शुद्ध शब्द धूमपान होता है, जहाँ पर धूम्रपान लिखा होता है वो गलत होता है, ठीक है। क्या है शुद्ध? धूमपान। जैसे धूमकेतु होता है, आपने देखा होगा धूमकेतु। अच्छा आप लोग बताइए केतु किसका पर्यायवाची है? केतु जो है वो किसका पर्यायवाची है? तो जैसे धूमकेतु होता है वैसे ही धूमपान होता है। हम धूम्रकेतु तो नहीं बोलते हैं ना, तो वैसे ही धूम्रपान भी बोलना गलत है। बहुत ही प्रचलन में गलत तरीके से प्रयोग किया जाता है ये शब्द। धूम्रपान नहीं होता है, धूमपान होता है। इसके बाद बहुत बार पूछा गया है ज्योत्सना शब्द। देखिए ज्योत्सना में आधी ता और आधी सा होती है। क्या होता है? आधी ता और आधी सा, दोनों आधे होते हैं, ठीक है। ज्योत्सना, इसमें पूरा अगर कई किताबों में पूरा सा बना है वो गलत है। इसके बाद देखते हैं घनिष्ठ, वरिष्ठ, कनिष्ठ, गरिष्ठ, ये चार शब्द हैं, इसमें ठा होता है, टा नहीं होता है, ठीक है। देख लीजिए अच्छे से, इनको कंठस्थ कर लीजिए किसमें टा होता है और किसमें ठा होता है, इसलिए मैंने इनको यहीं पर लिख दिया है। घनिष्ठ, वरिष्ठ, कनिष्ठ और गरिष्ठ। इसके अलावा अनिष्ट, पांचवा देखिए, अनिष्ट, मिष्टान्न और यथेष्ट।
इनमें टा होता है, इसलिए इनको एक ही उसमें हमने क्रम, एक ही उसमें डाल दिया है। तो ये घनिष्ठ घनिष्ठ, वरिष्ठ, कनिष्ठ, गरिष्ठ, ये ये, ये सही हैं। और जो नीचे लिखे हैं अनिष्ट, मिष्टान और यथेष्ट, ये सही हैं। अगला अनधिकार, अनाधिकार नहीं होता है, ठीक है, अनाधिकार गलत शब्द है, क्या होता है? अनधिकार। अंतर्धान, अंतर्ध्यान नहीं होता है, कई जगह देखा होगा आपने अंतर्ध्यान ऐसे करके लिखा होता है, ठीक है, ये गलत है, अंतर्धान होता है, ठीक है। शुश्रूषा, देख लीजिए क्या वर्तनी है, शुश्रूषा, इसकी शुद्ध वर्तनी क्या हो जाएगी? शुश्रूषा। यही क्रम बिल्कुल यही रहना चाहिए, ये वाली सा यूज नहीं होती है कहीं पर भी। शु पहले ये वाली शलजम वाली होती है, उसके बाद श्रु और फिर अंत में शा, ये तो शुद्ध रूप क्या हो जाएगा? शुश्रूषा, ऐसे लिखा जाता है। अध्यात्म, देखिए आध्यात्म नहीं होता है, क्या होता है? आध्यात्म जो है वो गलत है, क्या होता है? अध्यात्म। और इसमें जब एक प्रत्यय लगा देंगे तो हो जाएगा आध्यात्मिक, ठीक है। वैसे ही संग्रह, संग्रह बिल्कुल शुद्ध है, संग्रह ऐसे नहीं लिखा जाएगा, देखिए संग्रह जो है ऐसे नहीं होगा, संग्रह नहीं होता है, संग्रह होता है। आप लोगों को र और री में अंतर पता होना चाहिए। संग्रह, गा में देखिए, अच्छा चलिए एक शब्द बताते हैं आपको, ग्रह, ये वाला एक ग्रह हो गया, और ये गृह है, इसमें ऊपर वाला जो ग्रह है वो वो उनकी ग्रहों की बात कर रहे हैं हम, जो ग्रह सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं, ठीक है, जैसे पृथ्वी, मंगल, बुध, शुक्र, ये वाले ग्रह, ये हो गया ग्रह। और नीचे जो लिखा है ये गृह लिखा है, इसमें री की मात्रा लगी है, इसमें र की मात्रा लगी है, ठीक है। ये जो नीचे गृह लिखा है, ये गृह का अर्थ होता है घर, ठीक है। तो इनमें अंतर पहले करना सीखिए आप लोग। तो संग्रह होता है, और जब संग्रहित लिखते हैं तो क्या संगृहीत, री लग गया नीचे, ठीक है, एक में र होता है और इसमें री होता है। आगे देखते हैं, ऐसे ही अनुग्रह, अनुगृहीत, ये भी बहुत बार पूछा गया है, अनुग्रह और अनुगृहीत, अच्छे से देख लीजिए, इसमें अनुग्रह और अनुगृहीत, री का उच्चारण आएगा आपका, अनुगृहीत। आगे देखते हैं पंद्रहवां, अहल्या, क्या है? अहल्या, अहिल्या नहीं होता है, आप लोग इसको अच्छे से कंठस्थ कर लीजिए, अहिल्या जो है वो गलत है। द्वारिका जो है वो भी गलत है, द्वारिका की जगह पर शुद्ध शब्द होता है द्वारका। देखिए रा में छोटी की मात्रा नहीं लगती है, द्वारका शुद्ध शब्द है। अच्छा उज्ज्वल, उज्ज्वल बिल्कुल शुद्ध शब्द है। उज्ज्वल, उज्ज्वल में दोनों जा होती हैं, आधी होती हैं। सोलहवां देखिए, उज्ज्वल जैसे लिखा है बिल्कुल ये सही रूप में लिखा है, और वैसे ही समुज्ज्वल ये भी बिल्कुल शुद्ध है। इसके बाद देखते हैं प्रज्वलित, प्रज्वलित में एक ही आधी जा बनती हैं, दो जा नहीं बनती हैं। प्रज्वल और प्रज्वलित ये बिल्कुल ठीक लिखा है। इसके बाद अगला देखते हैं निरपेक्ष, निरपेक्ष में ऊपर रा नहीं लगती है, अगर आप ऐसे लिखते हैं तो गलत लिख रहे हैं, ठीक है, निरपेक्ष ये गलत है, जैसे हमने लिखा है उन्नीस नंबर पे, ये बिल्कुल ठीक है। चरमोत्कर्ष बहुत बार पूछा गया है और बहुत महत्वपूर्ण है। चरमोत्कर्ष ऐसे नहीं होता है, ठीक है, ऐसे गलत हो गया, ये क्या होगा, चर अलग हो जाएंगे दोनों, चरमोत्कर्ष ऐसे लिखा जाएगा। इसके बाद अगला देखते हैं कि इस नंबर पे भस्म, भस्म में जो बीच की सा होगी वो ये वाली बनेगी, सा सड़क वाली इसको कहते हैं हम लोग। तो भस्म, भास्कर, ये भी ऐसे लिखा जाएगा, जैसे भस्म होगा वैसे ही भास्कर होगा। और नीचे देखिए दो मैंने एक जैसे लिखे हैं, भीष्म और दुष्कर, ये दोनों में सा कौन सी होगी, षटकोण वाली सा होगी, ठीक है। भीष्म कैसे लिखा जाएगा, भीष्म ये तो खैर आसान है, आप लोग लिख सकते हैं, लेकिन दुष्कर बहुत बार पूछा गया है, दुष्कर में कौन सी वाली शाह बनेगी, षटकोण वाली शाह बनेगी। आगे देखते हैं आर्द्र, देखिए आर्द्र और सौहार्द, यहाँ पर मिलते जुलते हुए शब्दों को आप कंफ्यूज ना हो और अच्छे से आपको लंबे समय तक कंठस्थ रहे, इसलिए मैंने इनको पास पास लिख दिया है। देखिए आर्द्र में नीचे रा लगती है और ऊपर भी रा लगती है, और सौहार्द में नीचे रा नहीं लगती है, सौहार्द ऐसे लिखा जाता है, नीचे जो रा है वो देखिए इसमें नहीं लगी है, ठीक है। तो आर्द और सौहार्द अच्छे से देख लीजिए। इसके बाद आते हैं सत्ताईस नंबर पर, इसमें व्रज, व्रजभाषा, व्रजमंडल। देखिए वास्तव में न तो यहाँ पर बा शब्द बहुत गलत तरीके से प्रयोग होता है, बा शब्द होता ही नहीं है, वा शब्द होता है और री नहीं लगती है, वा के साथ हमेशा र लगता है। जब व्रज लिख रहे होंगे या व्रजभाषा लिख रहे होंगे या व्रजमंडल लिख रहे होंगे तो हमेशा वा, वट वाला वा लिखते हैं और उसमें रा लगाते हैं, री नहीं लगाते हैं, ठीक है। तो ये वास्तव में हिंदी की बारीकियां होती हैं, जब आप बहुत बार प्रयोग करेंगे, बार बार इन शब्दों का यूज करेंगे, लिखेंगे, तब आपको कंठस्थ हो जाएगा, ठीक है। तो व्रजमंडल होता है, व्रज, व्रजभाषा और व्रजमंडल, ये तीनों सही हैं। इसके बाद अट्ठाईस नंबर पे हस्तक्षेप, हस्ताक्षेप नहीं होता है, इसका गलत रूप बहुत प्रयोग होता है, लोग बोलते हैं हस्तक्षेप ना करो, ठीक है। हस्तक्षेप जो है इसका गलत रूप है, हस्ता नहीं होता है, हस्तक्षेप होता है, ठीक लिखा है हस्तक्षेप। अत्यधिक, अत्यधिक बिल्कुल ठीक है, अत्याधिक नहीं होता है। आपने यदि अत्याधिक पढ़ा है तो गलत पढ़ा है कहीं पर, कई पुस्तकों में दिया है अत्याधिक, ठीक है। दुर्वस्था, दुरावस्था नहीं होता है, दुर्वस्था बिल्कुल ठीक रूप है। अगला आगे बढ़ते हैं, प्रदर्शनी, गलत इसका रूप क्या हो जाएगा, प्रदर्शिनी। अगर प्रदर्शनी लिखा है तो गलत है, और अगर प्रदर्शनी लिखा है तो सही है। इसके बाद चार शब्द यहाँ पर बत्तीस तैंतीस, बत्तीस तैंतीस चौंतीस और पैंतीस, ये हैं महत्वपूर्ण है, देख लीजिए। दृष्टि, देखिए क्या है, दृष्टि, ठीक है, ये जैसे हमारे चैनल है सुदृष्टि, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, दृष्टि, दृष्टि नहीं होता है, ठीक है। वैसे ही दृष्टा, दृष्टि से ही एक शब्द बना है दृष्टा, तो दृष्टा में रा लगेगी, री नहीं लगेगी, ठीक है। जैसे देखिए ऊपर दृष्टि है, दृष्टा, वैसे ही सृष्टि और सृष्टा, ठीक है। इसमें री लगी है, इसमें रा लगा है, इसमें री लगी है, इसमें रा लगा है। तो ये चारों शब्द बहुत कंफ्यूजिंग है, इनको अच्छे से देख लीजिए कि इसमें री लगी है और किसमें रा लगा है। इसके बाद एक महत्वपूर्ण शब्द है फिटकिरी। शुद्ध शब्द जो है वो फिटकिरी होता है, फिटकरी नहीं होता है। शुद्ध शब्द में का में छोटी की मात्रा लगती है, फिटकिरी होता है। आप लोग बताइए इसमें आपको कौन कौन से नए शब्द लगे। बहुत से साथी होंगे जो कई सारे शब्द नए लग रहे हैं उनको, उनको लग रहा होगा कि हमने पढ़े नहीं हैं और हमने ये बहुत परिशुद्ध तरीके से बनाई है, इसमें आपको गलतियां बिल्कुल भी नहीं मिलेंगी, ठीक है। अधिशासी, क्योंकि फिर मेरे पढ़ाने का मतलब क्या रह जाएगा, अगर इसमें भी गलतियां निकल आएंगी तो फिर मेरे पढ़ाने का कोई अर्थ नहीं है। अधिशासी, देखिए अधिशासी में जो अंत वाली शाह है इस पर महत्वपूर्ण है, इसमें गलतियाँ होती हैं, ये कई साथी अधिशासी में ये लिख देते हैं। कैसे लिखते हैं बताते हैं।
अधि शासी ऐसे लिख देते हैं, जबकि ये गलत है, ठीक है। कौन सी जो अंत वाली शाह है, सड़क वाली बनेगी। इसके बाद अड़तीस नंबर पे है द्वंद्व, ठीक है। तो द्वंद्व में दोनों में वा लगेगा नीचे, द्वंद्व होता है, क्या होता है? द्वंद्व। मैंने जो श्रृंखला इसकी चलाई थी वर्तनी वाली, जिसमें टेस्ट सीरीज टाइप की थी, जो कई सारे लोगों के गलत हो रहे थे प्रश्न, तो उन लोगों के कहने पर मैंने एक श्रृंखला चलाई थी, वो आप लोग देख सकते हैं, उसके वीडियो पड़े हुए हैं। तो द्वंद्व सही होता है, प्रतिद्वंद्वी, इनका मैंने कई बार अभ्यास कराया है, जैसे द्वंद्व होता है वैसे ही प्रतिद्वंद्वी। अगला है तत्व और महत्व। देखिए तत्व में दो वार्ता बीच में बनी होती है, मतलब वो ऐसे लिखा होता है तत्व, ठीक है, और यहाँ पर हल्का सा डंडा लगा दिया जाता है, तो ये दो दो ता हो जाती हैं बीच में, आधी ता, ठीक है। तो ये तत्व बिल्कुल ठीक है और महत्व भी ठीक है। अभी मुझे लग रहा है उत्तराखंड के आरओ के एग्जाम में महत्वाकांक्षा या महत्वाकांक्षी ऐसे शब्द आया था, ठीक है, वो बिल्कुल ठीक था, महत्वाकांक्षी जिसमें दो ता आदि बनी थी, मतलब पूरी ता नहीं थी, दो ता जिसमें आधी थी, ठीक है, ऐसे करके। आगे देखते हैं द्वारका, मैंने बताया द्वारिका गलत होता है, द्वारका ठीक शब्द है। वाल्मीकि, ये वर्तनी कुछ शब्द होते हैं एज it is आपको याद करने होंगे, यहाँ पर मैंने लिखा है द्वारका, वाल्मीकि, ठीक है, वाल्मीकि, माँ में बड़ी की मात्रा और का में छोटी की मात्रा, ऐसे होता है। कवयित्री, ये प्रश्न तो बहुत बार रिपीट हुआ है, मुझे लग रहा है पीसीएस में जो सी सेट का पेपर होता है उसमें बहुत बार आ चुका है, पेट एग्जाम में आपको आगे आने वाले परीक्षाओं में मिल सकता है, इसके अलावा यूपी टेट की परीक्षाओं में आ चुका है और आरओ की परीक्षा में भी पूछा जा चुका है। याज्ञवल्क्य, देखिए याज्ञवल्क्य की शुद्धवर्तनी ये है, याज्ञवल्क्य मतलब आधिला, आधी का और या, ऐसे है, पूरी का नहीं है, ये गलत गलत रूप ऐसे हो जाएगा इसका, याज्ञवल्क ऐसे लिख देते हैं लोग, गलत है ये, याज्ञवल्क्य है, ठीक है। आगे है हिरण्यकशिपु, ये मुझे समीक्षा अधिकारी की आरओ की 2016 या 17 दोनों में आया था मुझे लग रहा है। तो हिरण्य कश्यप नहीं होता है, क्या होता है, हिरण्यकशिपु, ठीक है। बहुत अच्छे से वर्तनी इसकी देख लीजिए और बार बार प्रैक्टिस करिए, और मैं तो कह रहा हूँ कि इन सब के नोट्स बना लीजिए, ऐसे कुल मिला के मैं आपको 200-300 शब्द ऐसे बहुत अच्छे अच्छे दे दूंगा जिनकी परीक्षा में आने की संभावना बहुत अधिक होगी। आगे देखते हैं अधीन, आधीन नहीं होता, क्या होता है, अधीन होता है। जैसे काबुल भारत के अधीन था, ये वाक्य आपको हरदेव भारी में मिल जाएगा पुस्तक में। आगे देखते हैं निरपराध, क्या है, निरपराध, निरपराधी नहीं होता है, शुद्ध शब्द निरपराध है, अगर निरपराधी लिखा है तो ये गलत है, ठीक है। अपराधी का विलोम निरपराध होता है, अपराधी का विलोम निरपराधी नहीं होता है, ठीक है, तो निरपराध हो जाएगा। इसके बाद कृत्य कृत्य, क्या हो जाएगा, कृत कृत्य। अच्छा गलत क्या होगा इसका बताएं आपको हम, गलत होता है कृत्य कृत्य, ऐसे लिखा होता है, दो बार कृत्य कृत्य लिखा होगा और ये गलत है। वास्तव में क्या है, कृत कृत्य, कृत कृत्य, ठीक है। अगला देखो मालिन धोबिन, वास्तव में मालिन लिखा होता है या मालन लिखा होता है, लेकिन शुद्ध शब्द इसका होता है मालिन और वैसे ही मिलता जुलता धोबिन, ठीक है। और अंतिम जो इस वीडियो का है वो है विरहिणी और गृहिणी। देखिए दोनों शब्द शुद्ध हैं, विरहिणी और गृहिणी। आप लोग बताइए कि ये कुल पचास शब्द आपको इनमें कितने नए शब्द लगे और आप लोगों ने इनसे कितना सीखा, इसकी गुणवत्ता कैसी है। धन्यवाद।